Baahubali 3 में क्या भल्लाल देव का रोल होगा? क्या सिर्फ एक आंख से देखते हैं Baahubali के भल्लाल देव? आखिर दो आंखें क्यों होती हैं? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गरिमा तोमर, आपका दिल से स्वागत है हमारे चैनल Bollygrad Studioz की एक और नई वीडियो में। इन दिनों Baahubali के भल्लाल देव यानी एक्टर राणा दग्गुबाती मिहिका बजाज के साथ सगाई को लेकर काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में हैं। उन्होंने 21 मई को अपनी मंगेतर के साथ बेहद खूबसूरत तस्वीर शेयर करके सगाई का ऐलान किया था। वहीं इसके बाद से उन्हें फैंस से लेकर सेलिब्रिटीज़ तक सोशल मीडिया के जरिए हर कोई बधाइयां देता दिखाई दे रहा है। इन सब के बीच हाल ही में राणा का एक पुराना इंटरव्यू भी ताबड़तोड़ वायरल हुआ, जिसमें उन्होंने वाकई चौंकाने वाला खुलासा किया था, जिसे जानकर आप भी शॉक हो जाएंगे। उन्होंने इस इंटरव्यू के दौरान बताया कि वो एक आंख से देख नहीं पाते हैं। हो गए ना आप भी शॉक्ड? हम भी इसी तरह शॉक हो गए थे। दरअसल ये खुलासा एक चैनल में दर्शकों के बीच किया था राणा दग्गुबाती ने। उनकी बातों को सुनकर कार्यक्रम में मौजूद लगभग सभी दर्शकों की आंखें नम हो गई थी। इस कार्यक्रम में राणा दग्गुबाती ने अपने बारे में ये खुलासा अपने फैंस और दर्शकों का हौसला बढ़ाने के लिए किया था। उन्होंने बताया कि अपनी किसी भी कमी को अपने सपने पूरे करने से मत रोकने देना। अब ये जानने के बाद तो आप ज़रूर इस वीडियो को देखना चाहेंगे, इसीलिए हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप उस पर क्लिक करके देख सकते हैं। लेकिन जिस कार्यक्रम का ये वीडियो है वो Telugu भाषा में है। तो जब राणा ने इस बात का जिक्र किया तो उस शो की एंकर से लेकर वहां बैठी ऑडियंस तक शॉक हो गई थी। लेकिन ये भी गौर करने वाली बात है कि राणा ने इस परेशानी के बावजूद ऐसा मुकाम हासिल किया है जो वाकई प्रेरणा लेने लायक है। सभी ने राणा के हौसले के लिए सलाम किया था। वहीं राणा को ये परेशानी बचपन से ही है, उन्हें सीधी आंख से दिखाई ही नहीं देता शुरू से। कभी आपको लग रहा हो कि शायद उन्हें चाइल्डहुड में कोई चोट लग गई हो या किसी परेशानी की वजह से ऐसा हुआ हो, नहीं, वो बचपन से ही ऐसी है उनकी आंख। अब आप सोच रहे होंगे कि अचानक से राणा ने ये खुलासा क्यों किया। दरअसल वो एक शो में गए हुए थे, वहाँ उन्होंने एक प्रतिभागी से ये बात कही थी जो देखने में असमर्थ था। राणा ने उससे कहा कि अगर मैं अपनी बाईं आंख बंद कर लूँ तो मुझे कुछ नहीं दिखाई देगा। साथ ही ये भी कहा कि किसी ने अपनी मौत के बाद मुझे दाहिनी आंख डोनेट की थी। राणा ने उस पार्टिसिपेंट को सिर्फ ये कहा कि आप मेहनत कीजिए, किसी भी कमी को अपनी लक्ष्य के आड़े मत आने दीजिए।
अब राणा दग्गुबाती से जुड़ी इस खबर ने हमें भी सोचने पर मजबूर कर दिया है कि हम दो आंखों से जो जो रंग रूप, वस्तु, जीव और पेड़ पौधे देख सकते हैं वो सब एक आंख से भी देख सकते हैं। तो प्रकृति ने हमें दो ही आंखें क्यों दी हैं? इसका एक उत्तर तो ये हो सकता है कि ज़्यादातर आवश्यक अंग जैसे कि कान, गुर्दे, फेफड़े, हाथ, पैर दो दो इसलिए हैं कि एक के खराब होने पर भी दूसरा काम करता रहे। पर आंख के मामले में केवल ये अकेला तो उत्तर नहीं हो सकता। दो आंखों से जो दिखता है वो वही नहीं है जो एक आंख से दिखता है। हम क्यों ना एक एक्सपेरिमेंट करके देख लेते हैं कि ऐसा क्यों है। चलिए फिर जल्दी से अपने दोनों हाथ में एक एक पेंसिल लीजिए। एक हाथ में पेंसिल उल्टी पकड़ लो, दोनों हाथ दूर दूर फैला लो। अब हाथ पास पास लाओ ताकि दोनों पेंसिलों की नोकें आमने सामने तो हों पर एक दूसरे को छुए नहीं। फिर से हाथ दूर दूर ले जाओ। अब एक आंख बंद कर लो और पहले की तरह ही दोनों हाथ पास मिलाओ। जब लगे कि नौकें एक दूसरे के ऊपर आ गई हैं तब रुक जाओ। अब अपनी आंखें खोल दो। अब आपको आश्चर्य होगा कि एक आंख से देखने से जो नौकें एक दूसरे के ठीक ऊपर लग रही थी, दूसरी आंख खोलने पर दिखता है कि वो एक दूसरे के ठीक ऊपर नहीं है, बल्कि उनके बीच तो काफ़ी दूरी है। तो इससे ये नतीजा निकलता है कि दो चीज़ों के बीच की असली दूरी हमें दो आंखों से ही पता चलती है, एक से नहीं। दूसरे शब्दों में ये भी कह सकते हैं कि एक आंख लंबाई चौड़ाई की जानकारी देती है, गहराई की जानकारी दूसरी आंख से मिलती है। इसीलिए तो थ्री डी फिल्मों की शूटिंग एक नहीं बल्कि एक साथ दो दो कैमरों से की जाती है। थ्री डी फिल्म को पर्दे पर दिखाया भी दो दो प्रोजेक्टरों से जाता है। एक विशेष फिल्टर चश्मा पहनने से दाईं आंख को केवल दाएं कैमरे द्वारा खींचा दृश्य ही दिखता है। इस तरह आंखों को गहराई का आभास होता है। अब एक सवाल ये भी है कि तारे हमें ऐसे क्यों दिखाई देते हैं, मानो एक ही पर्दे पर सब टंगे हुए हैं। दो आंखों से देखने पर भी उनके बीच की गहराई का बोध हमें क्यों नहीं होता? अब इसका जवाब ये है कि तारे धरती से इतनी दूर हैं कि हमारी दूसरी आंख तो तारों के बीच की गहराई का अंदाज लगाने में असमर्थ रहती है। अब आप मुझे बताइए नीचे कमेंट सेक्शन में कि राणा दग्गुबाती से जुड़ी इस खबर ने क्या आपके अंदर पॉजिटिविटी नहीं जगाई? क्योंकि कमियां तो हर इंसान में होती है, हर चीज़ में कमियां होती हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम उस कमी को पकड़ कर बैठे रहें और बाकी जो हमारे पास अच्छी चीज़ें हैं, जो हमारी क्रिएटिविटी है, जो हमारा टैलेंट है, उसे हम नज़रअंदाज कर दें। हाँ, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अगर कोई ऐसी कमी है जिस पर आप वर्कआउट कर सकते हैं तो ज़रूर कीजिए, भले ही थोड़ा समय लगे, लेकिन पैनिक ना होएं, बस मेहनत करते रहें और अपने लक्ष्य की ओर कदम बढ़ाते रहें। सफलता आपके कदम एक दिन ज़रूर चूमेगी। तो क्या आपको आज की ये वीडियो हमारी पसंद आई? अगर हाँ तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और जो मैंने आपसे पूछा है उसका भी जवाब ज़रूर दें। Baahubali 3 तो वेल लग रहा है कि ज़रूर बनेगी और सबको इंतज़ार भी रहेगा। वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और देखते रहिए हमारा चैनल BOLLYGRAD Studioz.